तन तन सत्गुरु स्रीगुरु नानक देजी महाराज सबतों पहला महामंतर उचार रहन जो आप जीनों अकाल पुरुख ने बक्षिश कीता सी एक ओवंकार एक अदवैत सुरूप है अदवैत उसनु आख देहना जो सजाती विजाती स्वैगत पेद रहत अते देशकाल वस्तु परशेद रहत होई ओवंकार सारे अदव प्रकाशक है सनातनमत वालिया ने ओवंकार दे त्रेट प्रकार दे पेद मन्ने वहयान पर गुरु नानक सहीब जी ने एक ओवंकार लेके सारे पेद मिटा के एक अकाल पुरुखदा ही वाचक मन्नेया है साते नाम तिने कला वेच नास्तों रहत अते परसिद है करता पुर्ख शारे जगतनों रचन वाला है साजन वाला है सारी स्रेश्टी वस्यरी पैदा किती होई है पूर्ण है सार्या थाविच नेरपा ओ पै तों रहत है उस दा किसे नालवी वैर नहीं है अकाल मूरत ओ काल तों रहत है मौत तों रहत है उस अकाल पुर्खदा सरूप काल अतीत है वक्की जिनने पौतक्स रिष्टी है सब काल दीन है यह था काल पाए ब्रहमाबब तरह काल पाए सेवजु अवतरह काल पाए कर बिसन परकासा सकल काल का किया अतमासा दसम ग्रांथोई दसम पाए अंग तेरा सो श्यासी दे फरमाओ देयान इसलही ए विशेशन भी अकाल पुर्खदा ही वाचक है जूनी अकाल पुर्ख जूना तो मुक्त है बाकी सारी जीव स्रिष्टी चुरासी लख जूना वेच ग्रस्त है यथा सो मुक्त जलो जित कहे ठाकुर जूनी पैरो रागदेश पंचंपात्षा सहीव स्रिग्रू अर्जन देव जी अंग तेरा सो श्यासी दे फरमाओ देयान जिसदा पाव ए है कि जो मुक्त उस अकाल पुर्ख नुक किसे जून वेचाया कहिंदा है ओ मुही सर जावे सैपंग ओ अकाल पुर्ख सुते प्रकाश रूप है उस दे मुकावले ते सूरज चंद्रमा तारे बिजली अगनी आद खट जोतिया परते प्रकाश माणान किसे देना सूरज चंद्रमा आदे का पौतिक प्रकाश दे वसीले सारे दे सारे ही खत्मों जानगे सिर्फ अकाल पुर्ख दी जोत ही अखांड जोत है जो कदे बुझन वाली नहीं यथा सब मह जोत जोत है सोई तिस्दै चानन सब मह चानन होई गुर्प्रसाद ओ अकाल पुर्ख गुरुदी किर्पनाल ही प्रापत होंदा है क्योंके गुर्मत दा सिदात है के गुरु द्वारा ही उस प्रभुदी प्रापती होंदी है जाप बानी दा नाम है वा जपन योग पाव के ए बानी जपन योग है आदे साच्च आदे उस समय दा परतीक है जदों पौत गरचना दा कोई भी कार्ण मुझूद नहीं सी उस वेले भी अकाल पुर्खवाई ग्रू मुझूद सी साच्च परमात्मा दा वाचक है साच्च उसनों मन्या है जो तिन्य काला वेच नाश नहीं हुंदा जोगाद साच्च जोगाद पाद उसकाल दा सूक है जदों प्रकर्थिक रचना दा अरंबोया जोग समय दा सूक पाद है जदों जोगादी सिर्जना हुई उस वेले भी अकाल पुर्खवाई मौजूद सी है पी साच है पाद वर्तमान काल दा सुवाचक है ओ प्रमातमा वर्तमान काल विच भी व्यापक्स रूप है नानक होसी पी साच गुरु नानक स्वाय प्रमादे आना के सर्व शक्ती मान प्रमातमा वेखत काल नुवी साच होवेगा सिद्धा मलो प्रिशन होया इस पंक्ती तो अपां अर्थ जो है अरंप करना है किल सचेयारा हुई है केव कूड़े तुट्टे पाल सिद्धा ने प्रिशन कीता के ए मनुख सचेयार किमे हो सकदा है अति कूड़ी पाल अर्थात के वाट किमे तुट सागदी है अगों गुरु नानक देवजी ने सिद्धा दो भुशेया के तुसींदसो केड़े मातनसार सचेयार होन अते कूड़ी वाट तोड़न दे केड़े साधनां तां सिद्धाने आख्या के साधे मात तनुसार पहला साधन कर्मकांड अर्थात के तन पवित्तर रखंदी पर किर्यानों मन्या है के सोच राख के ही साच दी प्राप्ती हुंदी है अग्गों गुरु मारायता अंतन गुरु नानक देवजी इस समाधान दा बाद दलील खंडन कर देहान अति फ्रमों देहाना सोच न होई जे सोच लखवार ऐसे दो को कर्मकांड न सार रखी होई तन दी सोच पवित्तर नाल तां इस तमदीव वित्तरता नहीं हुंदी जेकर लखावारी वी सुच मता रखल वी अनक जला जे तो वै देही मैल नवत रह सुद नातेही इस स्रीर तां कच्ची कंद वांग है जिन्ना मर्जी इसनो तोलव इस विचो मैल स्रवदी ही रहिंदी है यथा नवे शिदर स्रवे अपवित्तरा फेर सिद्धा ने क्या कि साड़े मातन सार सच्यार होंदा दूजा सादन चुप अर्थात के मौन है तां गुरु महाराजी तांतन गुरु नानक देवजी इस दावी बादालील खंडण कार्देक परमोदेहाना चुप चुप न होवाई जे लाए रहा लिवतार बाणी दा मौन ता अर्ननाल बाणी दी भी चुप नहीं उंदी जेकर ए मनोख तेल तारा वात अपनी सुर्त बगल समाधी वेचा लाई रखे यथा मौन नी होए बैठा एकांती हिर्दै कलपन गाठा फिर सिद्धा ने क्या कि साधे मत अनुसार सच्यार होंदा तीजा साधना वर्त रखना है पुखे रहना है जी इस दावी गुरु माराज जी खंड़न कारदे फ्रमों देहाना पुखे आ पुखन उत्तरी जे बनना पुरिया पार पुखे रहन नाल वर्त रिया दे तंदी पोखमी ना नविर्थ हो सकी अतने मन दी पोखता दूर होई नहीं सक्दी जेकरे मनोख वर्त आदिक राखे वर्त दा फाल अनेका पुरिया दे पदार्थां दे पार पाव के पंडाई बन लवे समदाई ब्रावत कार लवे क्योंके वर्त आदिक रखनवाले साधू दे बलोक दे पदार्थां दी इच्छा राख देयान फिर सिद्धा ने किया कि साधे मत अनुसार सच्यार बन दा चौथा साधन शास्त्रा दी स्यानप है इस दावी गुरू माराजी खंड़ कार दे फरमाँ दे हाना सहस स्यानप लख हो है ता एक न चल्ले ना आले ऐस द लोको इस मनुक कोल पामे हजारा ग्रंथा दिया लखा ही युगतिया जुगतिया होन स्यानप होन उन्ना विच्चों एकवी स्यानप सच्यार होन वेच कामवियाब नहीं हो सकती आखर सिद्ध ला जवाब होए ती बीनती कीती महराज आप ही दसो के सच्यार होन दा सफल तरीका किड़ा है ता महराज जी ता अंतन गुरु नानक देव जी ने अखीली पंक्ती उचारन कीती जो ये पंक्ती है अगे किव सच्यार होई है किव कुड़ा तुट्टै पाल इस पंक्ती दे अर्थापा अरंब वेची कार चुके हैं होन अगे है पंक्ती हुक्म रजाई चलना नानक लिख्या नाल तांतन गुरु नानक देजी फ्रमाँदे हानक के ऐसे दलो को एता हर मुनुक दे नाल तुर्दरगा दो लिख्या होया है कि सच्यार होन वास्ते रजादा मालक जो अकाल पुर्ख है उस दे हुकम वेच्च चलना चाहिदा है